एंड बच्चा पार्टी, अगर आप इन सात दिन के अंदर कर गए ना, कल को आने वाले जनरेशंस को आप बताओगे कि मैंने भी सात दिन के अंदर कर लिया था। डू नॉट वरी, होता है तेरा भी हो जाएगा। 27 ऑफ फेब 2023, जहां पर आप सब क्लास टेंथ के बच्चों को देना है क्लास टेंथ का बोर्ड का एग्जामिनेशन, मतलब इंग्लिश का पेपर। और आज कितनी तारीख है? नाइनटीन्थ ऑफ फेब। अभी भी यहां पर सात दिन बचे हुए हैं। सबसे पहले तो यार आपको ये रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा, और ये कमी आप कर रहे हो यार। आप मुझे बताओ, ऐसा कभी होता है क्या राइटिंग स्किल बच्चे ही कमजोर है तो ग्रामर भी होगी? नहीं बेटा, हो सकता है कोई बच्चा आपका ग्रामर पे कमजोर हो तो उसकी लिटरेचर अच्छी हो। लिटरेचर क्या होता है? आपके चैप्टर्स है, आपकी स्टोरी है। जब स्कूल गए होंगे तो एटलीस्ट 40 से 50% तो आपकी अटेंडेंस होगी। आपने सुना होगा, आप ये भूल जाते हो, आप एक साथ लेके बैठे हो, नहीं हो पाएगा। आपने करना क्या है, कोई दिक्कत नहीं, आप मत करो। मैंने यहां पर ना पूरा अटैच कर रखा है कि अगर आपको सिलेबस तक नहीं पता, syllabus, then reading skill, then writing, then बच्चा आपका प्रोज, पोएट्री कहां कहां से करे, सब कुछ मैंने अटैच कर रखा है। और मुझे कमेंट डाउन करो कि सर मुझे किसमें कमजोरी है, उसके अकॉर्डिंग मैंने सारी पीडीएफ्स को अटैच कर रखा है, और आप वैसे करो। मान लीजिए किसी बच्चे का राइटिंग स्किल कमजोर है, तो मैंने यहां पर राइटिंग स्किल्स की अलग से पीडीएफ अटैच कर रखी है, तो आप जाओ और राइटिंग स्किल में पूरा फॉर्मेट दिया हुआ आपको, आप पहले फॉर्मेट पढ़ो, उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन करो। अगर मान लो नहीं सर हमें लगता है कि आपका रीडिंग स्किल हमें कर लेना चाहिए, थोड़ा सा मुझे कॉन्फिडेंस आएगा, वो भी दिया हुआ है। और सर लिटरेचर के इतने सारे चैप्टर्स हैं, तो आप खुद सोचो क्या सारे चैप्टर्स जरूरी होते? नहीं, चैप्टर्स में कुछ पार्ट इंपॉर्टेंट होता है, वो मैंने बताया हुआ है, और साथ में कहां से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें, ये सब कुछ है। लास्ट में सबसे बड़ी टेंशन आपकी है ग्रामर की। ग्रामर कैसे करनी है, बस आप बहुत कम करके ग्रामर पे कैसे बेस्ट स्कोर कर सकते हो, ये सब कुछ मैंने इस वीडियो पर डिस्कस किया हुआ है। आप जरूर बताना, इसमें कुछ भी फालतू नहीं है बेटा, आपके बेनिफिट के लिए। मुझे पता है आपको बहुत टेंशन हो रही है, लेकिन डोंट वरी यार, कुछ लोग हैं आपके साथ जो आपकी मदद करेंगे। And yes, we are very united to help all of you. बस आप पूरा देखो और इस वीडियो को देखने के बाद सिर्फ अगली वीडियो मत देखना, आप बस बैठो और जो मैंने बोला है, जो आपके संतोष सर भैया ने बोला है, उसको फॉलो करो। लेकिन आप करके देखो, बैठो तो सही यार। आप बैठोगे नहीं, आप सोच रहे हो कोई आए उड़ता हुआ आए आपसे बोले आजा वे हवाओं में बैठा के तेरे अस्सी में से, कैसे आएंगे यार? इंग्लिश लैंग्वेज है, हमें करनी पड़ेगी। आप लेके बैठोगे ना, एक बार करो, फंसोगे जरूर फंसोगे यार। टीचर ही फंसता है, आप भी फंसोगे, फंसोगे तभी तो मजा आएगा। और जो बोला आप करो और करके मुझे कमेंट करो कौन कौन जो मैंने बातें बोली करने जा रहा है, let me in the comment section, और सब मिलके बोलेंगे this is the power of AVKSHA। And कोई भी प्रॉब्लम है मुझे कमेंट करो कि सर मुझे यहां दिक्कत हो रही है। अब बिल्कुल शांत होकर इस लेक्चर को एंड तक देखना है और जो जो आपके संतोष भैया कह रहे हैं उसको फॉलो करना है। एंड बच्चा इस बार आप करके दिखाओगे, आपने करना है तो करना है बिल्कुल एंड तक। आप ऊपर देखो, मैंने बिल्कुल ऐसे पीडीएफ्स को ऑर्गेनाइज कर रखा है जिस वे में आपको अपनी तैयारी करनी है और जिस कैटेगरी पे आप अप्लाई करते हो उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग करनी है। सबसे पहले जिन बच्चे को यह भी नहीं पता कि सिलेबस क्या है, देखो ये रहा, सबसे पहले, और ये सारी पीडीएफ्स आपको अनअकैडमी के टेलीग्राम के चैनल पे मिल जाएगी और लिंक डिस्क्रिप्शन पे जाओ, जब आप इस वीडियो को देखोगे उसके बाद टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करना, वहां सारी पीडीएफ्स जैसे मैंने यहां पर ओपन कर रखी वैसे आपको मिल जाएंगी। आप देख सकते हैं बच्चा, सबसे पहले ये मुझे पता बहुत होशियार है, ये सिलेबस आपको पता होगा। बाय चांस अगर आपको डाउट अभी भी है तो आपके सामने पूरा सिलेबस है, इसको बच्चा आप रीड कर लेना और किस पैटर्न पे आपका एग्जाम आने वाला है ये सब कुछ यहां मेंशन है, कितने मार्क्स का ग्रामर है, कितने मार्क्स का ये है, डन है क्या। और ये सारे चैप्टर्स फर्स्ट फ्लाइट के और साथ में ये फुटप्रिंट विदाउट फिट के। देन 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 आपका सबसे पहला आपका सेक्शन ए है। देखो यार, अगर आप मुझसे बोलोगे सर क्या अगर आप स्टूडेंट होते तो क्या सेक्शन ए की तैयारी करते, तो मेरा आंसर होता नो, बिकॉज मुझे पता है कि मुझे थोड़ी सी लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग है। जिन बच्चों को लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग है, मान लो कि उन्हें पढ़ के थोड़ा बहुत मीनिंग निकालना आता है तो अच्छी बात है, अगर फिर भी नहीं है बेटा तो प्लीज क्या कर सकते हो आप, आप ये करना कि आप जब एग्जाम में बैठोगे आपको एक बार तो एटलीस्ट इसको रीड करना ही पड़ेगा। एक बार अगर आप बैठ के इसको रीड कर लोगे, जो भी आपका टॉपिक होगा एक्स वाई जेड है, तो आप उसको रीड करो। उसके बाद ये देखो पैरा फर्स्ट, ये पैरा सेकंड, ये आपका पैरा थर्ड है और ये पैरा फोर है और पैरा फिफ्थ एंड आपका सिक्स्थ है और एक और आपका सेवंथ हो जाएगा। मान लो कि आपको कुछ भी समझ में नहीं आया, बस इतना तो यार निकाल लेना। यार देखो इतने बुरे नहीं होते हम, ऑब्वियसली होते, इतना तो हमें आता है, वो बस हमारे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, आप कर जाओगे यार। जैसे आप ये पैरा सात तक रीड करके पहुंचोगे, मीनिंग आए या ना आए छोड़ दो, आपको सिर्फ रीड करना है। तो आप देखोगे यार यहां जो दस क्वेश्चंस होंगे ना, उसके बाद दस क्वेश्चन में से मैं डैम श्योर कह रहा हूं बेटा, कुछ क्वेश्चंस के आगे तो आपको हिंट भी दिया जाएगा, ये पैरा सात है। मान लो कुछ भी नहीं आया तो आपको ये क्वेश्चन को रीड करना है, बस एक ही तरीका है, इस क्वेश्चन रीड करो, लेकिन पहले क्वेश्चन रीड मत करना, आप पहले अनसीन पैसेज को रीड करो। ये मैं कह रहा हूं बेटा, कुछ कार्टून आपसे बोलेंगे कि बेटा पहले क्वेश्चन को देखो, नहीं यार वो जमाना अलग था। अगर आज से मान लो कि मैं अपनी एग्जाम की बात करूंगा या उससे दस साल पहले की, तो वहां थोड़ा सा अनसीन पैसेज का लेवल आसान था कि क्वेश्चन से आपको यहां मिल जाता था, लेकिन आजकल तो जब तक तुम पैसेज को नहीं समझोगे ना, नहीं कर पाओगे। डन है क्या? तो आपको बच्चा ये क्या करना है, यहां पर जहां बोला पैरा सात तो पैरा सात में आ जाना, ये रहा, और उसको रीड करना, तो ये जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपको डेफिनेटली मिलेगा। तो इतना करने के बाद एटलीस्ट बच्चा आपका पांच से छह मार्क्स इसमें गलत नहीं होगा, और ध्यान से करोगे तो आपका आराम से दस में से आठ या नौ आप सही करके आओगे, बिल्कुल आराम से करके आओगे। इसीलिए बच्चा आपकी यही होना चाहिए। और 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 आपको लगता नहीं यार अभी टाइम है, मैंने सेक्शन डी सेक्शन सी तैयार कर लिया है, सेक्शन बी कर लिया है, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, बैठ के अपने एग्जाम, सत्ताईस एग्जाम है और आज उन्नीस तारीख है, तो आप कम से कम यहां पर मैंने आठ से नौ अनसीन पैसेज को अटैच कर रखा, प्रैक्टिस कर सकते हो। देखो यार ये चीजें वो है जो प्रैक्टिस से आती है, बस मैं यही बोलूंगा। लेकिन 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 अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो आप सेक्शन ए को टाइम मत दो। सेक्शन ए आपको चाहे पढ़ लो या ना पढ़ो, आपका वहीं जाके वो हो जाएगा, बस थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। डन है कि आपका? तो ये जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम के चैनल मिल जाएगी। तो ये अनसीन पैसेज का है, दो आने वाले हैं, एक आपका डिस्कर्सिव और एक आपका फैक्चुअल है। जो फैक्चुअल है वो थोड़ा आसान होता है एज कंपेयर टू डिस्कर्सिव है। आ जाओ और डोंट वरी कैसा पेपर आएगा उसके लिए मैं सबसे आखिरी में ना एक सैंपल पेपर भी यहाँ अटैच कर रखा है, बहुत हेल्पफुल। आ जाओ, तो ये हो जाएगा। उसके बाद आ जाओ, अनसीन पैसेज आपको देगा ट्वेंटी मार्क्स से। राइटिंग स्किल की बात करते हैं, सिंपल है, सबको पता है कि राइटिंग स्किल हमें आपके चार लेटर्स हैं जिनमें से आपके एग्जाम पे एक आने वाला है। अगर आप मुझसे पूछोगे संतोष सर आपके अकॉर्डिंग कौन सा आएगा, तो मैं आपसे बोलूंगा बेटा लेटर टू द एडिटर आपका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और सबसे अच्छी बात है ये जो पीडीएफ है ना बेटा, ये रामबाण है, रामबाण है एग्जैक्टली। देखो आपने कुछ नहीं करना, आप सभी को आता है, बोलो क्या ये फॉर्मेट सभी को आता है, है ना, हमने सीखा, बोलो जल्दी जल्दी बोलो एस, बोलो एस डी एस डी आर, सब क्या कर रहे थे बेटा, सल्यूट कर रहे थे हमारी बॉडी को देखकर, और उन्होंने बोला कि आपकी इतनी अच्छी बॉडी है, हम तो आपके यूट्यूब का सब्सक्रिप्शन लेंगे, और मेरा ये सिग्नेचर मांगा और मैंने नाम लिख के दिया। डन है क्या? ये फॉर्मेट है, ये किसका, फॉर्मल लेटर का, जो हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। तो ये फॉर्मेट है, इसी फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आपको चलना है। अगर आप फॉर्मेट और थोड़ा बहुत लिख जाते हैं तो आपकी जो बॉडी यार, इस बॉडी के अंदर भी कैसे लिखना है आपको इस पीडीएफ के अंदर बताया गया है कि सम पॉसिबल ओपनिंग सेंटेंस है। तो जो इस सेकंड वाला है, कैसे आप लेटर टू द एडिटर को स्टार्ट करोगे, या एज इट इज यहां से लेके यहां तक पूरा रट लेना, बस विच के आगे जो टॉपिक है वो मेंशन होगा। देन लास्ट में कैसे करना है, क्योंकि आपकी बॉडी तीन पैराग्राफ की होगी, लास्ट में कैसे कंक्लूड करना है, तो ये एज इट इज आप लर्न कर लेना। डन बच्चा? ये करने के बाद ना या बहुत सारे आपको प्रैक्टिस दे रखे हैं, कोई एक आप सॉल्व करना। मैं बोलूंगा अगर आपने कुछ भी नहीं किया है तो आप लेटर टू एडिटर करो, तब भी सेफ जोन पे हो। लेकिन जो टॉपर्स है यार, मुझे पता है आपने पढ़ रखा है, ऑलरेडी पढ़ रखा है, तो आप क्या करें, यहां पर जैसे आप लेटर टू एडिटर हो जाएगा, उसका यहाँ फॉर्मल लेटर में मेकिंग अ कंप्लेंट है, तो सेम वही है। नीचे आप क्या करो, आपने कंप्लेन लेटर देखना है, ये कुछ नहीं पढ़ना आपको कि क्या रिमेंबर ना जीना, कुछ नहीं पढ़ना, आप सिर्फ उसका फॉर्मेट देख लो। अच्छा ये फॉर्मेट है और उसके अकॉर्डिंग यहां पर चीजें लिखी हुई हैं, बस इसको आप बैठ के एक बार ना, आपको लर्न भी नहीं करना बच्चा, इसको देख देख कर, इसको देख देख कर टॉपिक के अकॉर्डिंग आप एक लेटर लिखो। जैसे एग्जांपल यहां पर एक लेटर दिया हुआ है, तो इसके अकॉर्डिंग आप करोगे ना हंड्रेड परसेंट क्या बच्चा हो जाएगा। लेकिन हमें बहाने मारने, हम तो नहीं कसते, अरे हो जाएगा, आप करो तो सही। सेम वही है। उसके बाद बच्चा आपका हो जाएगा, बोलो क्या, मेकिंग एन इंक्वायरी है। मान लो आप किसी कोर्स में इंटरेस्ट हो या किसी चीज में इंटरेस्ट हो जो कि आपका एडवर्टाइजमेंट छपी है आपका न्यूज़पेपर में, तो आप उसके बारे में पूछताछ करना चाहते हो। कितना मस्त तरीका है, यहां पर आपको एक एग्जाम्पल दिया हुआ है और मस्त तरीके से आपको सेम फॉर्मेट है, लेटर के जो चारों टाइप्स है वहां पर सेम फॉर्मेट फॉलो होगा। बस ये जो फिक्स लाइन है, जैसे ये हो गया, ये लर्न कर लो, सेम बच्चा ये फिक्स है आपका, लर्न कर लो, ये भी फिक्स है, लर्न कर लो। दस से बच्चा उन्नीस तारीख है आज भैया, सत्ताईस एग्जाम है, छह सात दिन में तो क्या कर दोगे, लेकिन करना पड़ेगा बेटा। और एक लेटर की प्रैक्टिस कर लो। तो ये जो भी आपके लेटर्स हैं और लास्ट आपका प्लेसिंग ऑर्डर है, सेम बच्चा इसका भी मैंने यहाँ पर फॉर्मेट अटैच कर दिया है। आप ए लेटर को देखो एक बार और रीड कर लो, बस आराम से कर जाओगे। तो आपका ये जो राइटिंग स्किल है जो आपको 10 मार्क्स देगी, और उसके बाद आओगे ना एनालिटिकल पैराग्राफ है, तो आपको एनालिटिकल पैराग्राफ में ये कुछ रीड नहीं करना, बस एक काम करो, जो फॉर्मेट है इसको आप रीड कर लोगे और यहां पर बताया गया है किस तरीके से आपका एनालिटिकल पैराग्राफ लिखते हैं। मान लिया जाए कि टाइम बहुत कम है, तो आप सिर्फ क्या करें बच्चा, आप सिर्फ देखो यहां पर एक हेडिंग है, ये आपका एक हेडिंग है, उसके हिसाब से देखो कि आपका किस तरीके से लिखा जा रहा है। देखो मेन बात है ना क्या है, लैंग्वेज एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पर टीचर का बहुत कम रोल होता है। ये बच्चे ने लास्ट के 10 ईयर में क्या सीखा हुआ है जब से वो स्कूल में जा रहा है, वो डिपेंड करता है। तो आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस हो। देखो सिंपल से यार, ये एक लैंग्वेज है, हम तो क्या सोचते हैं कि इसका वो लर्न कर नहीं बेटा, आप बस बैठो और जो मैं आपसे बोल रहा हूँ लेटर देखो, एक बार रीड करो। अच्छा रीड करना तो आता ना, graph shows death and okay, अच्छा ऐसे लिखना है, तो टूटा फूटा भी लिख के आओगे ना यार, आपके मार्क्स आ जाएंगे। आप हमेशा 100% की सोच रहे हो, नहीं सोचना ही नहीं है, आप बस ये सोचो मुझे अच्छा करके आना है, आपका स्कोर पक्का बेटा 80 प्लस ही आएगा, 90 प्लस ही आएगा। डन है क्या, चलेगा। तो एनालिटिकल पैराग्राफ में सिर्फ और सिर्फ क्या करना है आपको, यहां पर एक बार बस एक फर्स्ट और दो दे रखे हैं आई थिंक यहाँ पर एक और एक प्रैक्टिस के लिए, तो एक इसको रीड कर लो और एक आप लिखने की कोशिश करो। आजकल बच्चों ने लिखना और सुनना बंद कर दिया, आप लिखो, लिख के देखोगे हो जाएगा। तो आपका ये सेम पीडीएफ आपको टेलीग्राम के चैनल पे। अब आ जाओ ग्रामर पे, मैं आपसे फिर बोलूंगा ग्रामर पे सिर्फ दो आपको एडवाइस मैं देने जा रहा हूं। और 12 स्ट्रक्चर्स को बिल्कुल ध्यान से एक बार स्ट्रक्चर को कॉपी पे लिखना, आप मानोगे नहीं इस स्ट्रक्चर से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। सेम बच्चा, तो आप सर्च करना direct to indirect special conversion आपका ये जो ये खुलेगा ना फोटोशॉप का, इसको एज इट इज ना अपने कॉपी पे लिख के सेट कर लेना। देखो यार कि नाउ का देन हो जाता है, हेयर का देर हो जाता है, और इसके बाद आप क्या करो, बस और बस पीडीएफ्स को ओपन करो। और जिनकी ग्रामर पे दिक्कत है, जिनको ग्रामर मास्टर करना है, आप यहां जो भी क्वेश्चंस है आप बताओ यार ये कितनी देर में हो जाएंगे। ये आप चाहे कितना भी पढ़ लो, करना खुद पड़ेगा। आप सिर्फ बैठ के से कर लो, एक बार कर लोगे ना, एक से दो घंटा भी करोगे ना, चाची कसम कह रहा हूं कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा कि सर ये तो हो जाएगा। आप करके देखो, सबसे अच्छी बात है आंसर भी गिवन है, और ये करना एक बार अटेम्प्ट करोगे, मैं कह रहा हूं फिर से हो जाएगा। अब मैं एक साइंस का टीचर हूं, लेकिन मुझे पता करना क्या है, इसीलिए बेटा आप जो मैं बोल रहा हूं उसे फॉलो करो, बस इतना ही करना आपको और कुछ नहीं करना। डन, हाँ जी सर। अब उसके बाद सबसे ज्यादा जो आपको परेशान कर रहा है वो आपके है, बोलो क्या, ये लिटरेचर पार्ट, जो कि आपको 40 मार्क्स देके जाने हैं। सबसे पहले आप लिटरेचर की बुक खोलो अपनी, अभी खोलो मेरे साथ साथ एनसीईआरटी पे। डन।
ठीक है, तो आपके पास ये चैप्टर्स हैं और क्या ये सारे पढ़ने ना जी ना, तो आपके पास मैंने यहाँ सिलेबस को अटैच कर दिया, देखो ये तो यहाँ पर जो चैप्टर्स दे रखे होंगे फर्स्ट फ्लाइट के अंदर कुछ तो आपके बच्चे पोएम्स आ रही हैं और जस्ट कुछ बच्चा पोएम्स आ रही है और कुछ आपके बोलो क्या प्रोज आ रहे हैं। मैं आपसे बोलूंगा पहले आप पोएम्स खत्म करो, पहले आप पोएम, और पोएम के अंदर भी कौन कौन से जो मेन है बेटा, और टाइगर इन द जू, मैं मेन इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि सीबीएसई ने जो लास्ट के टेन ईयर पूछे हैं, एक ये बेटा how to tell wild animal, एक ये हो जाएगा, और एक बच्चा आपके पास है हाँ जी द ट्रीज, और एक बेटा यहाँ पर फॉर एनी ग्रेगरी। ये याद से करना, ये याद से करना बच्चा, tiger in the zoo, how to tell wild animals, the trees और फॉर एनी ग्रेगरी। इसके अलावा बाकी आप करो ना करो आपके ऊपर, लेकिन ये जरूर करना, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। और मैं लास्ट के प्रीवियस ईयर देखे हुए हैं। अब सर पोएम करनी कैसे बच्चे, देखो ये जो मैंने पोएम हाईलाइट करी है इसको तो आप एज इट इज अपनी बुक से, जो आपकी फर्स्ट फ्लाइट की बुक है ना, एज इट इज अपनी बुक खोलो और वहां जाकर उसको रीड करो, और रीड करने के बाद आप उसको समझने की कोशिश करो। देन अगर नहीं हो पा रहा कोई बात नहीं है, उसका भी जुगाड़ है। ये आपके सामने जो मैंने पोएम बोली है, जैसे एग्जांपल जैसे मैंने आपको बोला था कौन सी पोएम, आ जाओ, आ, ये मान लो मैंने बोला आपका अ टाइगर इन द जू ना, आपको नीचे मिलने वाला, हाँ जी देखो ये रहा, ये हो जाएगा। तो उसमें आप पोएम पढ़ो, और पोएम पढ़ने के बाद ना यहाँ कुछ क्वेश्चन है, जब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे और नीचे क्वेश्चन से बोलो हाँ, और क्वेश्चन क्या आपका आंसर भी है, तो जब आप इसको सॉल्व करोगे ना तो आपको पूरा आइडिया मिलने वाला है। अच्छा सर पोएम पे ये था, जो पोएम मैंने मेंशन किए हैं आप इसको रीड करो और यस आप इस क्वेश्चन करो। खासकर इससे क्या हो जाएगा कि क्वेश्चन पूछे कैसे आते हैं आपको आइडिया मिल जाएगा। डन है आपका। देन बच्चे बारी बोलो क्या चैप्टर्स की, चैप्टर्स पूरा मत पढ़ना, बिल्कुल मत पढ़ो। देखो यार सच्ची बोलना, आप सच्ची दिल पे हाथ रख के बोलो, आप स्कूल गए हो ना, लगभग दो सौ दिन स्कूल गए हो, स्कूल में जब टीचर ने इंग्लिश पढ़ाया होगा कुछ तो सुना होगा। चलो मैं हंड्रेड परसेंट की बात ही नहीं कर रहा, एटलीस्ट चालीस से पचास परसेंट तो सुना होगा ना। चैप्टर इतने देखो, चाहे हम कितने बदमाश हो, चाहे हम बैक बेंचर क्यों ना हो, सही कह रहा हूँ बेटा, हम सुनते जरूर हैं कि हाँ सर इसमें ये था और लेटर टू गॉड में हाँ पता लेंचो ने क्या किया था, ये सब पता होता है। बोलो हाँ ना, पता होता ना, बस उसी को ना अपने वर्ड्स में लिखना है। अब देखो यार, जब हमें पता कि हमने मेहनत कितनी करी है तो हमें उतनी ज्यादा उम्मीद नहीं करनी है, हमें सिर्फ बस बेस्ट करके आना जितना हमारे पास कैपेबिलिटी है। कंपेयर मत करो, मैं हर बार बोलता हूँ कंपेयर मत करो। डन। तो आप सिर्फ क्या करो, जो फर्स्ट स्लाइड मैंने यहाँ डाल रखी है, यहाँ पर देखो हर चैप्टर के आगे आपकी मैंने समरी अटैच करके, हर चैप्टर के आगे बस ये समरी पढ़ लो, खत्म। और उसके बाद टाइम बचेगा ना तो पैसेज को एक दो पैसेज को सॉल्व कर लेना, तो इससे आपको आइडिया मिलेगा। डन बच्चा, सेम वही है, सेम वही है यहाँ पर आपका। आप नेक्स्ट चैप्टर में आना, जो चैप्टर आपके आ रहे हैं, और ये एग्जांपल ये चैप्टर आपका, बस इसकी समरी पढ़ लो। समरी तो पढ़ सकते हो, समरी पढ़ सकते हो, हाँ ना, हाँ जी सर ओके। और कुछ कुछ लोग ऐसे कर रहे हैं कि एक घंटे में फर्स्ट फ्लाइट, बच्चे ऐसे मत करो, आप खुद करो, दूसरों की वीडियो मत देखो इस समय। मतलब जो आपका खासकर लिटरेचर वाला पार्ट है, आप सिर्फ क्या करते हो, हाँ समरी आपने सुन ली, अगर मान लो आप ये चाहते हो कि मैंने यूट्यूब में कोई वीडियो प्ले करी, आप समरी सुन लो, लेकिन उनको ना कॉपी मत करो, आप सिर्फ इसके पॉइंट्स को खुद पढ़ो।
यंग सीगल ऐसे करके, तो आपको एक अच्छा और एक बेहतरीन आइडिया मिलेगा। आगे बढ़े बच्चा, जल्दी से बोला जाए हाँ जी सर। और जिनको लगता है कि नहीं सर हम चाहते हैं कि हम आपसे 10 दिन के अंदर पढ़ के अपनी इंग्लिश खत्म करें, तो आपके लिए छोटा सा बैच है, छोटा सा बच्चा, इसके प्राइस भी आपका यहाँ 300 आपको शो रहा है, ये प्राइस आपको सिर्फ 240 पर मिल जाएगा। 240 के अंदर मैं पूरा यहां पर 10 दिन का छोटा सा क्रैश कोर्स है, एक क्लास हो चुकी है, आज सेम फिर से क्लास लेने जा रही है, तो आप सभी इस क्रैश कोर्स पे एनरोल कर सकते हो। करना कैसे आगे मैंने बताया हुआ है, और जल्दी जाओ एनरोल करो। 240 के अंदर आपको बच्चा इंग्लिश भी मिल रही है और साइंस भी। और मैं दावे से कहता हूं 10 दिन की क्लास में आपको कॉन्फिडेंस एक लेवल में ऊपर करा के भेजूंगा। सो और ये कैसे 240 होगा, आपसे कोड मांगा जाएगा, you have to use the code GYAANI22। और जिन बच्चों ने मुझे अभी तक अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे फॉलो नहीं किया है, फॉलो कर लेना, क्योंकि एबी के एस जेरोक्स एंड बच्चा बॉडी आपके मन में जरूर आ रहा होगा सर इसमें क्या करने वाले हैं, देखा जाए डिटेल्स के अंदर। ओके यस, तो सारी क्लासेस यस शेड्यूल हो चुकी हैं, Feb 8, 19, 20, 21, 22, 23 एंड यस आगे जाओगे 24, 20, सब कुछ आपको पूरा स्केड्यूल है। अब एक बार देखा जाए, सबसे पहली क्लास में हम one shot letter writing, second पे वन शॉट एनालिटिकल पैराग्राफ, और उसके बाद ग्रामर के हम करने जा रहे हैं यहां पर 4 सेशन और लिटरेचर के 3 सेशन है, और इतने में इतना करवा देंगे बेटा कि आप सबका स्कोर 100% यहां पर बेस्ट जाने वाला है। सो किस बात की देरी, जाओ सब जाके एनरोल कर लो। देन बच्चे बात करते हैं फुटप्रिंट विदाउट फीट है। ये वैसे इतना स्कोरिंग नहीं है, लगभग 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 मान लो ऑन एवरेज आपका आ, 10 से 12 मार्क्स यहाँ पूछा जाएगा। बस क्या करो आप, वही कहानी है, चैप्टर पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ किसमें ध्यान दो, आप इसकी समरी पे। सिलेबस नहीं पता, सिलेबस आपके सामने है, आप जाओ और समरी को पढ़ो, डन। इस तरीके से आप मानोगे नहीं, 40 में से एटलीस्ट 25 से 30 स्कोर तो आपका आराम से बच्चा लिटरेचर पे हो जाएगा। और ये है आपके सामने, आपने अगर मान लो कि सर नहीं मुझे पोएम पता है, तो आप मुझे सर ग्रामर दिक्कत है, तो आप ग्रामर पे जाओ और सॉल्व कर लो। सर मुझे ग्रामर आती है, सर मुझे जो है पोएम पे दिक्कत है, ये करो। ये सारी पीडीएफ्स मैं अटैच करने जा रहा हूं। और जिनको सब कुछ आता है, संतोष सर का जुगाड़ है, यस सर ये रहा, ये बोलो क्या सैंपल पेपर मैंने अटैच कर रखा है। आप कहते हो सर चलो ठीक है हम सैंपल पेपर कर तो लेंगे, चेक कैसे करेंगे बेटा, इसका सोल्यूशन भी नीचे में, इसके सोल्यूशन नीचे दे रखा है, देखो यार इसका सोल्यूशन भी है, खत्म। और क्या चाहिए बेटा, आप देखो कितने स्टेप्स हैं, बोलो एक स्टेप, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 स्टेप्स हैं, 9 स्टेप्स हैं। आराम से दिन पे अगर एक डेढ़ स्टेप भी करोगे पूरा हो जाएगा, कितना मस्त है, डन है बच्चा। इस तरीके से पूरी स्ट्रेटजी को डिस्कस किया, उम्मीद करता हूं कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा क्या गेम है, कैसे प्रैक्टिस करनी है। और यस बने रहो अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म के साथ। ये तो इंग्लिश है, अब ये आगे आगे देखो साइंस के लिए क्या प्लान आता है, और ऐसी लाइव क्लास करने जा रहे हैं मैराथन पे, आपको मजा आने वाला है। And yes thank you so much for giving your valuable time. मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर पे सेम एनर्जी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड फुल लपेटो, जल्दी से इंग्लिश कंप्लीट करो, फिर साइंस पढ़ने की बारी आने वाली है। Take care.